आदिश याम, जैश्री केशना, कैसे हो आप सभी? उमीद करती हूँ आप सभी मंगल में होईगे। आप सभी लोग नित्ते प्रती दिन मंदिर जाते हैं। मंदिर जाने की बात हम लोग बहार आके सीरी पे बैठ जाते हैं या फिर पोड़ी पे बैठ जाते हैं। आप लोगों को पता है कि बाहर आके सीरी पे बैठ के हम लोग क्या करते हैं। क्यूं बैठा जाता है इसके पीछे आखिर रहस्ते क्या है। आज करके लोग तो अगर बैठेंगे तो फिर राजनिती बाते चलेंगे। कि हम राजनिती में यह होगिया है, कॉंग्रेश कां, भासपां कां यह होगिया। या फिर व्यापालिक बाते चलेंगे। और अगर घनित्य बैठेंगे, तो फिर आपको पता है है कि क्या चलेंगे, मेरे बेटे की शादी नहीं हुई है, यह नहीं हुआ हैं। को नहीं हुआ। असल में क्या रीजन है कि हम लोग आके speakers ही सीरी पे बैठते हैं तो हमें क्या करना चाहिए। जब हम अंदर जाते हैं और ठाकुर जी के दर्शन करते हैं और भिभारी जी के दर्शन या फिरिखिसी भग्वान के आगे दर्शन करते हैं तो हम लोग अपने हाथ जोड़ लेते हैं और हाथ जोड़कर आखे बंद कर लेते हैं अरे हम गए हैं दर्शन करने उसमें आखे बंद करने का क्या रीजन है कोई आप दर्शन करने जाओ हाथ जोड़कर भगवान की आखो में आखे डाल कर भगवान को देखो बहार आप आओ आने के बाद पोरी पे सीरी पे बराउंदे पर जब बहार आओ आकर बैठो तब आखे बंद करो और देखो मेरी ठाकुर की चबी आपके मन में आ रही है क्या मेरी स्यामा की चबी आपके मन में आ रही है अगर नहीं आ रही तो दुबारा उठो और दुबारा उठने के बाद धुबारा मंदिर में जाओ और फिर बिहारी जी की आखों में आखे डाल कर देखो ठाकुर जी की आखों में आखे डालिये कहते हैं मेरे ठाकुर की आखों में बड़ा नसा है दुनिया में वो नसा किसी में नहीं है एक बार जिसने ठाकुर की आखों से आखे मिला ली, माराज उसको दुनिया में किसी भी नसे की आवशचता नहीं पड़ती क्योंकि उसको भक्ती का नशाचर जाता है, मेरे बिहारी की भक्ती का नशाचर जाता है, आप ठाकुर जी को देखिए, उनका साज, सिंगार, उनके वो उनके नैन, उनकी ठुड़ी पर लगा हुआ जो हीरा है, उसको देःन. पूरा सिंगार देखे. और उसके बाद दुबारा आके मत बैठरे。 पोड़ी पर बैठर, सीड़ी पर बैठर, यहाँ पर भी जगे मिल जाए आपको. अपनी आखों को बंद कीजिए. और अपनी आखों को बंद करने के बाद अगर सिंग पूरा का पूरा आपके पास ठाकुर की वही चबी आ रही है जो चबी अंदर है तब सही माइने में आपने भगवान के पृत्यक्ष दर्शन करें सही माइने में आपने भगवान के दर्शन करें लेकिन आज की लोग भगवान के दर्शन करके आते हैं और भगवान के दर्शन करके आने के बाद सेड़ी पे बैठ जाते हैं उसके बाद अपने राजनिती बाते चलाते हैं उसके बात अपने सांसारिक बाते चलाते हैं उसके बात अपने मोह माया के जन्जाग में फज जाते हैं आप लोग जब मंदिर में जाओ तो हमेशा आँखे खोल के रखो भगवान को दर्शन करो और उसके दर्शन करने के तत्पस्चात बहार सीरी पे आकर बैटो और जब आप दशन कर रहे हो, जब आप प्राथना कर रहे हो, भगवान से प्राथना करो, याचना मत करो, याचना क्या है, याचना आप करते हो कि भगवान मेरे पुत्र का विवा हो जाए, भगवान मेरे बेटा हो जाए, मेरे बेटे की शादे हो जाए, नहीं, भी क्यों मा कि अनाया सेन मरणं बिना देन जीवनं देहंते तव सानिध्यं देहिमे परमेश्वर भगवान से आपको प्राथना करनी है कि हे भगवान अनाया सेन मरणं अर्थात बिना बीमारी के बिना विस्सर पकड़े चलते चलते ही हम श्रीजी के चरणों में लिपट जाएं, श्री जी के चरणों के दास बन जाएं, श्री जी के चरणों में समाहित हो जाएं, ऐसा बोलो, कि बिना किसी बीमारी के, हम लोगों सिरी जी के चरणों हो जाएं, चलते फिरते बिना किसी के सारी के, दूसरा क्या बोलना है, कि बिना देहें नज जीव नम अर्थात बिना किसी के सहारा लोगों को लकवा मार जाता है परलाइस हो जाता है वो बिस्तर पकड़ लेते हैं हम भगवान से प्रात्ना करो कि यह भगवान बिना किसी के सहारे के हम चलते फिरते हमें किसी के सहारे की जुरुत ना पड़े हम चलते पिरते आप हमें ऐसी किर्पाकरोष की चलते फिरते हम आपके पास आ जाए फिर बोलते हैं कि देहनते तब सानिध्य अर्थात जब मेरी मित्य हो तब मुझे आपका सानिध्य मिले आपके दर्शन मिले जैसे भीश्यम के दामा की मित्य हुई थी कि इतना तो करना स्वामी जब प्राण तन से निकले जब भीश्म पतामा की मित्य हुई थी गोविंद सामने खड़े हुए थी ऐसा मागो और उसके बाद बोला है देही में परमेश्वर यह भगवान में आपसे यही अर्चना कर रही हूँ यह भगवान में आपसे यही बंदना कर रही हूँ आपको सिड़ी पे बैठके यह प्राथना करनी है ठाकूर से हमेशा जाओ हमेशा मैं इस लोक नीचे भी लिख दूंगी इसको रट लीजिए अपने दिमाग में बठा लीजिए इसके अर्थकुप दिमाग में बठा लीजिए अपने बच्चों को बताईए कि आपको मंदिर में यह नहीं मांगना कि म और अधिक जानकारी चाहिए तो मेरी वीडियो को अगर आप अच्छी लग दिया मेरी वीडियो तो हमारे चैनल हरी पॉल को सब्सक्राइब कीजिए चलिए जय जय श्री किष्णा हरे बठाट